प्रदेश में बढ़ रहे कोरोना संक्रमण के मामलों को देखते हुए जिला स्तर पर कोविड टीकाकरण प्रक्रिया को बढ़ाया गया है। जिला शिमला में भी वैक्सीनेशन सेंटर्स की संख्या बढ़ाने के साथ ही राजधानी स्थित अस्पताल को दोबारा कोविड डेडिकेटेड अस्पताल बनाया गया है। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर सुरेखा चोपड़ा ने बताया कि कोविड के मामले बढ़ने के कारण आईजीएमसी में मरीजों की संख्या बढ़ गई है, जिसके बाद DDU को कोविड अस्पताल बनाया गया है। यहाँ पहले की तरह उन मरीजों को रखा जाएगा जिन्हें कोविड के कम लक्षण होंगे और केवल ऑक्सीजन की ही जरूरत हो। उन्होंने बताया कि जिला में 11 से 14 अप्रैल तक आयोजित किए गए टीकाकरण उत्सव के दौरान जिला के हजारों लोगों को कोविड वैक्सीनेशन लगाई गई है और अभी तक जिला में लगभग डेढ़ लाख लोगों का टीकाकरण किया जा चुका है। वैक्सीनेशन प्रक्रिया के साथ ही लोगों को महामारी के प्रति जागरूक भी किया जा रहा है। उन्होंने बताया कि 45 वर्ष से अधिक आयु वर्ग के सभी लोगों को वैक्सीनेशन करवानी चाहिए। Apple News के लिए शिमला से नीरज डोगरा की रिपोर्ट।
निश्चित तौर पे एक सर्ज देख, देखा जा रहा है। कल भी हमारे काफ़ी मामले यहाँ पर आए और इसको देखते हुए कल हमारे माननीय सेक्रेटरी हेल्थ महोदय ने भी इस पे सारे डिस्ट्रिक्ट से सभी ऑफिसर से इस पे चर्चा की वीसी के माध्यम से और उसमें जायज़ा लिया गया कि किस तरह से हमारे को आगे तैयारियाँ करनी है। तो इसको ही देखते हुए शिमला डिस्ट्रिक्ट में भी, क्योंकि निश्चित तौर पे यहाँ पे भी सर्ज ज़्यादा है, तो हमने भी अपना एक आंकलन किया और जिसमें अभी तक जैसे हमने क्योंकि आईजीएमसी में हमारे काफ़ी केसेस सौ के लगभग इस वक्त भी मरीज़ वहाँ पर दाखिल हैं और लेकिन उन्होंने बताया आईजीएमसी अथॉरिटीज़ ने कि डेढ़ सौ तक जो है अभी उनको एक्सपैंड करने का उनके पास स्कोप है, लेकिन फिर भी कुछ पेशेंट्स जैसे जो जिनके जिनमें कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं है, केवल उनको ऑक्सीजन रिक्वायरमेंट रहती है, तो जैसे कि पिछले जो फेज़ में हमने जैसे किया था तो उनको DDU रखा जा रहा था। वैक्सीनेशन का बहुत ही हमें जो ये हमने फेज़ चरण शुरू किया है, इसमें बड़ा अच्छा लोगों के लोगों का इसमें अच्छा रुझान आया है, लोग काफ़ी बढ़ चढ़ कर इसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं। और जो हमने पीछे टीका उत्सव मनाया, इसमें भी हमने लगातार 11 से 14 तारीख तक एक्स्ट्रा सेशंस रखे। आपने देखा हमने और तो और लोगों को फैसिलिटेट करने के लिए उनके घर द्वार पर हेल्थ सब सेंटर की बिल्डिंग में, चाहे पंचायत भवन की बिल्डिंग में, पंचायती संस्थानों में, इनमें भी रखा जो फील्ड लेवल में है। और यहाँ ऑन एन एवरेज हम डेली के लगभग सात हज़ार प्लस के केसेस हम वैक्सीनेट कर रहे हैं। अब तक हमने डेढ़ लाख से ऊपर वैक्सीनेट कर कर चुके हैं। एक लाख चौवन हज़ार के करीब कल तक हम वैक्सीनेट कर चुके थे और आज भी सेशंस जारी हैं। चालीस वर्ष से अधिक आयु के लगभग जो पॉपुलेशन का कोई 22 परसेंट, बाईस पच्चीस परसेंट के करीब हम अगर आंकलन करें तो 45 वर्ष से अधिक होगा। तो लगभग ढाई लाख के केसेस अगर हम अपनी अपनी पॉपुलेशन को देखें शिमला डिस्ट्रिक्ट के, इतने हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये इसमें कवर हो जाने चाहिए।
तो ये डिजीज़ है, एक वायरल डिजीज़ है। अगर आपने कोई भी फ्लू लाइक इलनेस देखी हो, उसका ये नॉर्मल कोर्स रहता है डिजीज़ का, नॉर्मल ये प्रोसेस रहता है डिजीज़ का। ये जैसे और अन्य जो विश्व के अलग अलग एरियाज़ में हमने यही इसका ट्रेंड देखा है। ये एकदम से पीक कर रहा है, उसके बाद प्लेटो कर रहा है, उसके बाद दोबारा पीक कर रहा है। तो ये निश्चित तौर पर यहाँ भी आना हमने एक्सपेक्ट ही किया था, लेकिन इसमें एक तरीका है इसको बचने का। अब हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि थोड़ा पीक शायद लेस रहे क्योंकि लोग वैक्सीनेट कर रहे हैं। तो वैक्सीन के बाद भी बेशक लोग पॉजिटिव आ रहे हैं, लेकिन हमने ये ज़रूर देखा है कि जो वैक्सीन के बाद पॉजिटिव आ रहे हैं उनमें सिम्टम्स डेफिनेटली कम है, उनका S P O two level बिल्कुल मेंटेन रह रहा है। ये हमने देखा है, हमने जितने भी केसेस वैक्सीन के बाद। तो ये इसको देखते हुए वैक्सीनेट जो इसके लाभार्थी हैं, जो श्रेणी में आते हैं, वो अवश्य अपने को जल्द से जल्द वैक्सीनेट कराएं। और ये पीक होना, जब तक सब तक हर्ड इम्यूनिटी नहीं आती पॉपुलेशन में, पचासी परसेंट लोग इम्यूनाइज नहीं होते, चाहे वो डिजीज़ से सफ़र करके हों, चाहे वो वैक्सीन लगा के हों, तब तक ये निश्चित तौर पे ये इसका ट्रेंड जो डिजीज़ का ये रहेगा, क्योंकि एक वायरल इलनेस है और चाहे चाहे इन्फ्लुएंजा चाहे फ्लू लाइक कोई भी इलनेस है उसका यही ट्रेंड रहता है। लेकिन जब वैक्सीन वैक्सीनेट हो जाएंगे लोग, चाहे एंटीबॉडीज़ आ जाएंगी, चाहे उसको सफ़र करके आएँ, तो उसके बाद ये हर्ड इम्यूनिटी आएगी, तभी ये डिजीज़ को हम पूरी तरह।